Hello friends, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Y2 Study पर। आज दोस्तों इस video के माध्यम से सीखेंगे हम फिगर counting, यानी कि दोस्तों हम त्रिभुजों को गिनना इस video के माध्यम से आसानी से सीखेंगे, वो भी बेसिक और ट्रिक दोनों के साथ। तो देखिए दोस्तों, पहला टाइप हमारे पास कुछ इस तरीके से है और दूसरा टाइप दोस्तों हमारा कुछ इस तरीके से है और तीसरा टाइप है दोस्तों हमारा कुछ इस तरीके से। तो देखिए दोस्तों, तीनों टाइप को मैं अच्छे से इस video के माध्यम से आपको हल करना यानी कि गिनना सिखाऊंगा, इसलिए दोस्तों आप लोग video पर अंत तक बने रहना। तो देखिए दोस्तों, पहला हमारे पास दिया है त्रिभुज इस तरीके का, इसमें हमें बताना है कि कितने त्रिभुज होंगे। तो देखिए दोस्तों, या तो हमारा एक सिंपल त्रिभुज है तो इसमें सिर्फ हमारे पास एक त्रिभुज होंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, अगला क्या दिया है, अगला दिया है दोस्तों हमारे पास एक बड़ा त्रिभुज, उसके बाद दोस्तों उसके बीच में एक लंबवत डाल दिया है, तो इसमें हमें बताना है कि कितने त्रिभुज होंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, बेसिक से करेंगे तो इसमें देखिए पहले तो हमारा एक बड़ा वाला त्रिभुज हो गया, यहाँ से हम एक काउंट कर लेंगे, और दूसरा हमारा दोस्तों इस लेफ्ट साइड यानी कि बाएं साइड एक त्रिभुज बन गया, तो यहाँ से एक ऐड कर देंगे। उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ से हमारे पास दाहिने साइड एक त्रिभुज बन गया, तो यहाँ से एक ऐड कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों टोटल कितना हुआ, यहाँ पर टोटल करेंगे तो हमारे पास तीन त्रिभुज हो गया। लेकिन देखिए दोस्तों इसके बाद इसके बाद जो तीसरा त्रिभुज हमें गिनना है दोस्तों, इसमें देखिए, इसमें अगर आप लोग बेसिक से करेंगे तो आपको ज़्यादा समय लगेगा, जो कि पेपर में करने में हमें टाइम को बचाना होता है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इसका ट्रिक क्या है, इसका ट्रिक है दोस्तों, देखिए यहाँ पर एक त्रिभुज है तो एक लिख दिए, और यहाँ पर देखिए दोस्तों दो भागों में बटा है तो एक लिखेंगे और दो लिखेंगे, और इसी एक और दो को हम जोड़ देंगे दोस्तों। तो, तो देखिए दोस्तों, एक में दो जोड़ेंगे कितना होगा, तीन होगा दोस्तों। तो जो कि हमारा यहाँ पर तीन आया था, यानी कि इसमें दोस्तों हमारे पास तीन त्रिभुज है। तो अगला देखिए दोस्तों, इसमें कैसे हम काउंट करेंगे, यहाँ पर दोस्तों लिखेंगे एक और दो, फिर तीन, फिर चार। अब देखिए दोस्तों, इन्हीं चारों को यानी कि एक को जोड़ेंगे, फिर दो जोड़ेंगे, फिर तीन और फिर चार। तो देखिए दोस्तों, सभी को हम टोटल करेंगे कितना होगा, यहाँ से एक में दो जोड़ेंगे कितना होगा, तीन होगा, तीन में तीन जोड़ेंगे तो छः, और छः में चार को जोड़ेंगे दोस्तों तो यहाँ से हो गया हमारे पास दस, यानी कि इसमें बड़े वाले त्रिभुज में दोस्तों हमारे पास दस त्रिभुज बनेंगे। तो यह हो गया दोस्तों आपका पहला टाइप। तो देखिए दोस्तों, अब हम सीखते हैं दूसरे टाइप को।
तो देखिए दोस्तों, दूसरा टाइप भी हम आसानी से पहले टाइप की तरह ही सीखेंगे। तो देखिए दोस्तों, इस वाले त्रिभुज में कितने त्रिभुज होंगे, या एक हमारा सिंपल त्रिभुज है, यानी कि यह दोस्तों एक सिंपल त्रिभुज है, तो इसमें हमारे पास सिर्फ एक त्रिभुज होगा। लेकिन अगला देखिए दोस्तों, इसमें कितना त्रिभुज होगा, इसमें अगर हम बेसिक से देखेंगे तो दोस्तों, तो यहाँ पर पहला बड़ा वाला त्रिभुज हो गया और उसके बाद दोस्तों यहाँ से छोटा वाला एक त्रिभुज हो गया, यानी कि इसमें दोस्तों दो त्रिभुज हो गया। लेकिन इसमें देखिए दोस्तों, अगर इसको करेंगे बेसिक से तो इसे आप कर सकते हैं, लेकिन आपको समय बचाना है परीक्षाओं में, इसके लिए क्या ट्रिक है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारे पास एक लाइन है तो यहाँ पर एक लिखेंगे, यहाँ पर दूसरी लाइन है तो यहाँ पर दो लिखेंगे। तो देखिए दोस्तों, एक तो यह हो गया, एक यह हो गया, यानी कि दो हमारा राइट उत्तर होगा दोस्तों। तो इसमें देखिए दोस्तों, एक यह हो गया, दूसरा यह हो गया, तीसरा यह हो गया और चौथा यह हो गया। यानी कि देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमें जोड़ना या फिर और इसके अतिरिक्त कुछ नहीं करना है, सिर्फ हमें दोस्तों इस क्षैतिज लाइन को, क्षैतिज लाइन को हमें सिर्फ काउंट करना है, यानी कि गिनना है। तो एक दो तीन चार, तो यहाँ से दोस्तों हो गया हमारे पास चार त्रिभुज, यानी कि इस त्रिभुज में, इस बड़े वाले त्रिभुज में टोटल मिलाकर चार त्रिभुज हैं दोस्तों। तो फिर चलिए दोस्तों, आपको दूसरा टाइप भी अच्छे से समझ आ गया है। अब हम देखेंगे तीसरे टाइप को, यानी कि आखिरा टाइप, आखिरी टाइप दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, आखिरी टाइप में क्या दिया है, यहाँ पर दोस्तों हमारे पास एक सिंपल त्रिभुज दिया है, इसमें हम बता सकते हैं कि इसमें सिर्फ एक त्रिभुज बनेगा। लेकिन देखिए दोस्तों, उसके बाद हमारे पास दिया है दूसरा त्रिभुज में एक क्षैतिज लाइन खींचा है, यानी कि एक ऊर्ध्वाधर लाइन खींचा है दोस्तों, और एक क्षैतिज लाइन खींचा है, यानी कि इस त्रिभुज को, बड़े वाले त्रिभुज को चार भागों में बांटा है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इसको कैसे हल करेंगे, इसको हल करने का, हल करने का दोस्तों ट्रिक है हमारे पास। यहाँ पर एक लिखेंगे और यहाँ पर दो लिखेंगे, तो दोनों को टोटल करेंगे दोस्तों कितना होगा, यहाँ से एक और दो मिलाकर हो गया हमारे पास तीन। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए, यहाँ पर लिखेंगे तीन। उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पर भी एक और दो मिलाकर कितना हो गया तीन। तो देखिए दोस्तों, इस तीन को और इस तीन को जोड़ेंगे टोटल कितना होगा, यहाँ से हो गया हमारे पास तीन प्लस तीन बराबर छः, यानी कि इसमें दोस्तों हो गया छः त्रिभुज। अब अगले वाले को देखिए दोस्तों, अगला वाला हमारा कुछ इससे ज़्यादा, यानी कि ज़्यादा कठिन है, तो इसमें कैसे करेंगे, एक दो तीन चार, यानी कि हम एक दो तीन चार इसी तरीके से जितने खाने होंगे उतनी गिनतियाँ लिख देंगे दोस्तों। उसके बाद उसी तरीके से ऊपर भी लिख देंगे। तो यह हो गया हमारे पास एक दो तीन चार। अब देखिए दोस्तों, एक और दो जोड़ेंगे तीन होगा, तीन में तीन जोड़ेंगे छः होगा, और छः में चार जोड़ेंगे तो दस होगा दोस्तों। तो यहाँ से हो गया दस, तो यहाँ से भी दोस्तों वही लिखा है, तो यहाँ से भी होगा दस। अब देखिए दोस्तों, यहाँ से दस और दस को दस और दस को जोड़ो, जोड़ेंगे दोस्तों, ऐड करेंगे तो यह हो गया हमारे पास बीस, यानी कि इस बड़े वाले त्रिभुज में बीस, यानी कि कुल मिलाकर बीस त्रिभुज होंगे दोस्तों। यही होगा इसका राइट आंसर। तो फिर चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आपको reasoning का यह टाइप यानी कि reasoning का यह चैप्टर अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर आपको हमारी video समझ में आई हो या फिर पसंद आया दोस्तों, तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों। तो फिर चलिए अब मिलते हैं हम अगले फिगर counting के साथ। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।